आपकी जागरी तवस्था चाहिए रेदी आवस्था जागरी तो नहीं है आप मूर्चित हैं तो सारे कर्म आपकी गड़ बढ़ होंगे बिगड़ जाएंगे सारे कर्म इस आत्मा को तो प्रसंद करी नहीं पाएंगे फिर परमात्मा को कैसे प्रसंद करेंगे awareness एक ऐसी वस्तु है जागरित अवस्था जिसके पास सभी गुण प्रगट होते हैं इसलिए आपको अपनी सासों का भी खयाल रहना चाहिए कि मेरी सासें सुख पूर्वक चल रही है या नहीं चल रही है मैं सो रहा हूँ क्या मैं वास्तों में पूर्ण सुख की नीद सो रहा हूँ किस करवट से सो रहा हूँ कितने बज़े होंगे अभी रात के आपकी इस्मृती भगवान शिरी के चरण कमलों में है या नहीं सोनी के वक्त आपकी जागरित अवस्ता है कि नहीं आपके इर्दे में दीपक जल रहा है या नहीं दीपक बुझा के सो रहे हैं तो आप मुर्चित होके सो रहे हैं दीपक जला के सो रहे हैं इर्दे रूपी दीपक लाइट है तो बंद कर देना भी शक यदि हिर्दैरूपी दीपक जलाकर सो रहे हैं तो अवश्री आप जागरी तवस्था में सो रहे हैं जागरी जब होश में व्यक्ति काम करता है तो गलत कदम नहीं उठाता जिसको जागरी तवस्ता है जिसका दीपक जला हुआ है वो नहीं कदम उठाता शराब पीने के लिए मांस खाने के लिए चोरी करने के लिए डाका डालने के लिए वो जूट भी नहीं बोलता जूट का साहरा नहीं लेना चाता वो चैतन है जागा हुआ है वो जानता है जूट बोलने से मेरी भावना दूशित होगी और दुरगुण मेरे पास चले आएंगे वो जानता है चोरी करने से डाका डालने से मेरी भावना कलुशित होगी और सारे बुरे विचार मेरे घर में आके इकटे हो जाएंगे जिसे मैं अगला कारिय और भी घटित करूँगा, नीच करूँगा मुर्ची तवस्ता में सारे पाप होते हैं जागरी तवस्ता में सारे कर्म पुर्ण होते हैं आपका नहना भी पुर्ण होता है फिर, आपका खाना भी पुर्ण होता है और जो कर्म आपकी आगे की तरक्की को रोके बहुती तरक्की की बात नहीं है अध्यत्मिक्ता की और आपकी विकास को रोके वो कर्म आप मत कीजिए जो कर्म भगवान की और आपके कदम बढ़ाते हों उन कर्मों को कीजिए ये भगवान को अरपन करना है कर्मों का कर्मों का फिर आप आपको कहनी जरत नहीं पड़ेगी कर्मों का जो फलाया उसको भगवान को अरपन करो आप स्वते ही सद कर्म करेंगे उस फल से भी उस फल से आपके सारे कर्म सद कर्म होंगे जो सद कर्म होंगे वो भगवान को अरपन होंगे सत्त कर्म ही तो सत्त को अरपण होते हैं सत्त पर भगवान का परमात्मा का दूसरा नाम है दुस कर्म सत्त को अरपण नहीं होते हैं जूट को अरपण होते हैं दुस कर्म जूटों को अरपण होते हैं बुरे कर्म करने वाले अपने बॉस को कर्मों को अरपन करते हैं। गैंगिस्टर्स होते हैं, सिटीज के अंदर, वो दुस कर्म करते हैं, किसी का कतल कर देते हैं। किसी का घर जला देते हैं, किसी का पाउँ तोड़ देते हैं, किसी के आँख फोड़ देते हैं। वो बास को औरपन करते हैं अपने कर्मों को, उनका जो भाई, दादा भाई होता है, लीडर ओफ दा गेंग, उसको औरपन करते हैं, नरा धम को पूछते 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 हैं, जो नीच कर करने माले वे उसके लीज़ование होते है वे उसके बॉस होते हैं उन्हीं को पूस्त रहता है तो बचिए सथ कर्म कीजिए लोकृ न को और पांगे परमीश्वर को और पंगे रमात्मा को और पंगे और आपकी भावना में परमात्मा समायत होग vehicle आप God Consciousness होंगे, भगत भावित होंगे, कृषना Consciousness भ्यक्ति कृषन को मिलता है, भगत भावित भक्ति कृषन को मिलता है, भगवान को मिलता है. नरादम भावना वाला व्यक्ति थोड़े कैसे मिलेगा, वो नरादम को मिलेगा, अधम नर को मिलेगा, उसके बॉस को मिलेगा जो बदमाश है रहे हैं, उसके भावना उसी के चरण कमलों में है, चरण कमल तो नहीं करना चाहिए, धतूरा चरण कहना चाहिए, धतूरा चरण कमल चरण तो भगवान की होती है, तो उसके धतूरा चरण होती है, जो असुर है, राक्षस है, पोईजनिश चरण जिसको कहती है, धतूरे का फूल क्या है, पोईजन है, भल भी, यत करो उसी, हे अर्जुन, जो तू कुछ करता है, वो मेरे लिए कर, यानि जिस कर्म को करने में इस सेल्फ की, यानि आत्मा की तरक्य होती हो, ऐसे कर्म कर, मुझे अर्पन कर, तो अर्पन तो अपने आप हो जाएंगी फिर, जो ब्यक्ति सत्कर्म करेगा, जो अपने आध्यत्मिक तरक्य के लिए पचेगा, उठते बैठते, खाते, पीते, नाते, बजार जाते, किसी से बात करते, वो ब्यक्ति जो बात भी करेगा, तो भगवान के प्रती करेगा, सत्ता की बाते करेगा जूटे संसार के टॉपिक्स को पॉलिटिशियन्स के टॉपिक्स को टॉपिक्स को लेकर बात नहीं करेगा वो भगवान के भावना में भरा हुआ अभ्यक्ति सदेव भगवत भावित बात करेगा उसको गलोरिफाई करेगा इश्वर की जैजे करेगा वो कर्म करेगा वो सत्त कर्म होंगे और जो कर्म उसकी भावना को शुद्ध करने के लिए अवरोधन पैदाने करते हों ऐसे कर्म करेगा जो ऐसे कर्मों का फल आएगा तो वो तो भगवान को ही अरपन हो गया सत्त को ही अरपन हो गया awareness में जागरी तवस्ता में तो आप होश में जीवन जीए तो आप सत्कर्म करेंगे बुरे कर्म नहीं करेंगे फिर कैसे किसी गाय को काट पीट के खाओगे कैसे किसी जीव को सताओगे नहीं सता सकते आपको ग्यान होता है पूरी तरह कि ये भी मेरी तरह आत्मा है इनको भी इनके हिर्दे में भी वोई ख्रियाएं होती हैं जो मेरी हिर्दे में होती हैं इनको भी दुख होता है इनके भी आँसु आते हैं इनको भी भै लगता है ये भी बच्चे पैदा करते हैं उनको पालते हैं, बड़ा करते हैं ये भी सोते हैं, जगते हैं मेरी तरह इनको भी भूग प्यास लगते हैं मेरी तरह मैं क्यों इन जियों को सता हूँ ये होश में होता है सारा काम होश में दया, क्षमा, सत्त सभी आपके हिर्दे में प्रकट होती है सारे सद्गुन आपके हिर्दय में प्रगट होते हैं इनकी कुंजी है जागरी तवस्था होश में आपको हर चीज का हर चीज होश में करनी चाहिए खाना भी होश में जीना भी होश में चाहिए जीवन को जीना होश में चाहिए अपनी दफ्तर में दुकान पे जाते हैं आपकी चाल धाल भी होश में होनी चाहिए कहां चल रहे हैं कैसे चल रहे हैं आपको पूरा पता रहना चाहिए इस बात का किसे बात कर रहे हैं कैसी बात कर रहे हैं क्या लूटने खसोटने की बात तो नहीं कर रहे हैं किसी दे कोई ग्रहा का आपके पास आया क्या उसे प्रेम से बात कर रहे हैं या उसको ठग ठगी की बात कर रहे हैं उसके साथ नहीं सत्त का साहरा लेकर जीवन जीने वाला सत्त को खुश कर लेता है जो सत्त के साथ चलता ह है वो जागरित है यह कहिए कि जागरित प्राणी जूत की और कदम नहीं बढ़ाता सत्त की और कदम बढ़ाता है तो होश में आके खान पान कीजिए होश में आके प्रेम कीजिए प्रेम भी होश में होता है बेहोश ही में नहीं होता बेहोश ही में लोग लिख देते हैं तेली फॉन से मैसेज देते रहते हैं आई लव यू, आई लव यू, उठा के ओ रखा रहता एक सेंटेंस, उसको बस क्लिक करके रख देते हैं, आई लव यू, आई मिस यू, यह ओश में नहीं है, अगर ओश आपको होगा, तो आप इसके लिखने की भी आवशक्ता नहीं समझेंगे, क्योंकि यू व्यक्ति प्रेम तो आपका स्वभाव है, प्रेम तो आत्मा का स्वभाव है, आत्मा का स्वभाव नफरत नहीं है, जब आप प्रेम करते ही हैं, प्रेम जब आपका स्वभाव ही है, तो आप एक व्यक्ति को या दोग बक्ति को, या माता पिताओं को प्रेम थोड़ी करते हैं, या अपनी पत्नी को प्रेम थोड़ी करते हैं, या अपनी बच्चों को प्रेम थोड़ी करते हैं, आप तो प् आप ज्यान स्वरूपा कि आप श्यमा स्वरूपा यह तो एक और दो को प्रेम करेंगे आप तो आपका थो आप प्रेम वरसा रहे होंगे बारिष भरसा ठीक वैसी ही, सामनी चाहिए पेड़ हो, पौधे हो, पशु हो, पक्षि हो, जन मानव हो, देवी देवता हो, यह परवीश्वर हो, प्रेम आफका स्वभाव है, और यह प्रेम नाम बस्तू जागरी तवस्ता में पहचानी जाती है यह कि यह जागरी तवस्ता में आप हर बस्तू को पहचान जाते हैं होश में यह दी आप जीवन जीते हैं तो हर बस्तू को ठीक ठीक जैसी वो बस्तू ऐसा जाते हैं बेहोश्य में हाद में थोड़ी समझ सकता है इन चीजों को बेहोश्य में उसको मालूम नहीं कि सिगार सिग्रेट मेरे कैंसर कर सकती है मेरे मुझ से बदबु आती है दूसरे बच्चों को पड़ोसियों को और चलते फिरते रोड पर भी जो चलते उनको भी तकलीफ होती है धुआ से आप धुआ फैंकते जा रहे हैं पुरानी रेलों की तरह पीछे से आने वाले लोगों को वो धुआ रिसी होती है वो अपने नाक सिका के आगे हाथ को ऐसे करते हैं फिर भी आपको होश नहीं है कि किसी ब्यक्ति को मैंने तकलीब दी मूर्चा में जीवन जीते हैं जो होश आपको होगा तो आप किसी का बद नहीं करेंगे किसी पशु का पक्षी का आप जानते हैं सुन्दर पक्षी है, सुन्दर पशु है, सुन्दर हिरन है, सुन्दर गव माताएं है यह हमको लाब देती है, पूरे समाज को लाब देने वाले है यह पशु और पक्षी भगवान ने प्रतेग वस्तु को किसी कारण से इस जमीन पर पैदा किया है यहां तक कि जहर को भी जहर से भी विशेस विशेस बीमारिया ठीक होती है जहर आत्मेत्या करने के लिए भगवान ने नहीं बनाया वो तो आत्मेत्या तो हम किसी भी रूप से कर सकते हैं जरूरी थोड़ी जहर खाके ही करें आत्मित्या करने के लिए तो कोई फंदा बना लो और लटक जाओ सीलिंग चट से जंप मार दो बारे मंजिल से समुद्र में ट्रेन के नीचे आत्मित्या करने के तो सादम स्वयम खोज लेता है मूर्शित व्यक्ति जागरित अवस्था में रहने वाला आत्मित्या नहीं करता जागरित रहने वाला ब्यक्ति लंबी आयू जीता है और जीना चाहता है क्योंकि जितनी लंबी आयू मनुष जीएगा उतनी संसार के और परमात्मा के अपने आपके अनभवों से ज़्यादा होते है जियो वेक्ति छोटी आयों मर जाते हैं उनको फिर उसी इस तर से जनम लेना पड़ता है जिस इस तर पर उन्होंने शरीर को ट्यागा जिस भावना में उन्होंने शरीर को ट्यागा लिए जिनकी भावना ज्यादा लंबी उमर पाकर के निखार पर आई है कुछ रिलाईजिशन और अधिक हुए हैं कुछ अनवव हुए हैं कि क्या सत्त है क्या सत्त है और ज्यादा उमर वाला सत्त की और आकरशित होने लगता है इसमें संदेज नहीं है जवान अवस्ता अंदी होती है आदमी मूर्चा में जीता है इसमें भी संदेज नहीं है अक्सर तो मेन निवेदन मेरा है आप लोगों से कि आप जो भी कुछ करते हैं वो होश में कीजिए तो होश में आप गलत कारिय नहीं करेंगे ये मैं अवश्ता आपको कहता हूँ आपको होश होगा तो आप चोरी नहीं करेंगे डाका नहीं डालेंगे जूट नहीं बोलेंगे बेइमानी नहीं करेंगे रिश्वत नहीं लेंगे आपको पता हुगा कि इसका परिणाम गलत आता है किसी वो मारेंगे पीटेंगे नहीं किसी वो गाली गलोच नहीं निकालेंगे होश में होंगे तो फिर क्यों आप सुरा और सुन्द्रियों के चक्कर में पढ़ेंगे अपनी पत्नी को सजा धजा के उनके साथ रहेंगे अपनी बच्चों से प्रेम करते हैं ऐसा फड़ोसी के बच्चों से भी प्रेम करेंगे प्रेम आपका स्वभाव है लेकिन यह सब होश में होता है बेहोश में नहीं बेवश होके तो लोग वेश्याओं के पास जाते हैं और उनसे भी कहते हैं I love you बेवश होके विश्की की बोतल को किस करते हैं और कहते हैं I love you विश्की चार आदमें हसते हैं उसके साथ वाले कि हा हा क्या प्रेम ही है विश्की का ये प्रेम प्रेम नहीं ये मूर्ची तवस्ता है प्रेम होगा तब तो सभी से आपका प्रेम होगा प्रेम आपका सभाव है होश आपका सभाव है आप भूल गए हैं होश को इसलिए थोड़ी मूर्ची तवस्ता है मूर्ची तवस्ता के कारण हम सोच नहीं पाते ही क्या ठीक है क्या बुरा है इसलिए हम कुछ भी करने शुरू कर देते हैं फिर क्यों नहीं व्यक्ति ओडर देजा कि कल मुझे पांसो पांच कुरिंटल बीफ चाहिए रेश्टरेंट के लिए होश में नहीं तो आदेश करता है ओडर करता है कलम उठाने की देर है प्लीज बिरिंग फाइव कुरिंटल बीफ टुमारो सप्लायर को बोलेगा हो सप्लाई कर देगा होश में नहीं है कि ये फाइव कुरिंटल बीफ कहां से आ रहा है एक दूद देने वाली माता को गाय को जो बहबीत हो रही है उसको जबरदस्ती मारा जाता है उसके दो टुकड़े किये जाते हैं और उसको बैयार में बिखने आ जाता है मांस ये मुर्चित अवस्ता में मुर्चित अवस्ता में जब जब सौसाइटी रहे गी तब तक तमोगुन में रहे गी और आज अहालत ऐसी ही है समाज की अल्मोष्ट अराउंड अवर्ल समाज मुर्चित है रोश में नहीं है चैतन्यता में नहीं अच्छेतन है भगवान चैतन्यता की बात कर रहे हैं चैतन्यता में जो भी करजन तु कुछ करेगा ओव मुझे अरपन हो जाएगा कैसे हो जाएगा सत्कर्म करेगा सत्कर्म का फल सत्चा ही फलाएगा मीठा फलाएगा स्वादिष्ट फलाएगा और उस फल को जरूर तो सत्कर्मों में ही अरपन करेगा मुझे ही अरपन करेगा सारे सत्कर्म सत्कर्म मेरे लिए होते हैं जिन कर्मों को करने से आपकी भावना शुद्धता पर निखार पर नहीं आ रही हो वो असत कर्म है और जिन कर्मों को करने से आपकी भावना शुद्धतम होती जा रही है दिन प्रति दिन वो सत कर्म है